हाय तो आज हम बनाएँगे kathal ki sabji. तो स्टार्ट करते हैं। ये मैंने पानी में एक चम्मच नमक डाल दिया है और ये जो कटहल था हमारे पास वह ढाई सौ ग्राम है तो मैं इसे उबाल दूँगी। जब ये उबल जाएगा, उसके बाद हम इसे फ्राई कर देंगे। तो पहले ये उबल जाए, उसके बाद हम सरसों तेल लेंगे कढ़ाई में और इसे डीप फ्राई कर देंगे अच्छे से। जब ये अच्छे से बिल्कुल फ्राई हो जाएगा, फिर हम इसे निकाल लेंगे और कढ़ाई में फिर से तेल देंगे सरसों का, क्योंकि इसमें थोड़ा तेल लगता है तो इस वजह से तो फिर से हम थोड़ा सरसों तेल देंगे, फिर उसमें हम जीरा देंगे। जीरा देने के बाद हम प्याज डालेंगे। प्याज को मैंने बारीक नहीं काटा है तो हम प्याज को थोड़ा फ्राई कर लेंगे, अच्छे से भून लेंगे। जब प्याज हमारा अच्छे से भुन जाएगा, फिर हम इसमें मसाला डालेंगे। तो जब तक हमारा प्याज लाल होता है, जब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं, जिसमें मैंने लहसुन लिया है, काली मिर्च लिया है, जीरा और लाल मिर्च लेंगे। और हल्का सा प्याज डालेंगे और इन सभी को पेस्ट बना लेंगे। तो हमारा प्याज अच्छे से भुन चुका है, थोड़ा लो फ्लेम पे भूनेंगे तो प्याज भी गल जाएगा और अच्छे से भुन भी जाएगा। अब मैंने इसमें मसाला डाल दिया जो हमने पीस के रखा था। अब मैं इसमें थोड़ा धनिया डालूँगी, थोड़ा हल्दी, थोड़ा नमक। तो आप देखते रहिए। एक चम्मच नमक डाला मैंने। ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे क्योंकि पहले भी हमने नमक डाला था तो वो थोड़ा हो चुका है इस वजह से। और फिर हल्दी, धनिया पाउडर और थोड़ा गरम मसाला। उसके बाद इसको अच्छे से पकाएँगे। जब तक ये तेल ना छोड़ दे, जब तक पकाते रहेंगे। जब ये छोड़ देगा तो समझ जाना मसाला पक चुका है। तो देख सकते हैं तेल छोड़ दिया मसाला ने तो हमारा मसाला तो पक गया है। अब मैं इसमें कटहल डालूँगी और उसे भी थोड़ी देर ढक के भूनेंगे। उसके बाद इसमें मैं पानी डाल दूँगी। आधा गिलास पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हमने कटहल को उबाला था, जिस वजह से ये पक चुका अच्छे से तो ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, बस आधा गिलास पानी डालेंगे।
उसके बाद इसे ढक के रख देंगे। ये देख सकते हैं हमारा kathal का सब्ज़ी तैयार हो गया।